Welcome back to tech FC guys आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही अमेजिंग smartphone tricks यस बहुत ही काम के हैं, जरा सुनो तो क्या क्या है। जिनका यूज़ करके ना आप अपने स्क्रीन शॉट्स मैनेज कर सकते हो फास्ट टाइपिंग कर पाओगे, अनजान लोगों से बात कर सकते हो एंड इवन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, पता है क्या? अपने ना सीक्रेट फ़ोटोज़ और वीडियोस छुपा सकते हो, नहीं तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाती जब ये पकड़े जाते हैं तो। सो गाइस इन सब tricks को जानने के लिए ना आपको देखना होगा वीडियो को एंड तक। And let's start the video with trick number one trick number one is personal dictionary. अगर आप अपने फ्रेंड से या किसी और से भी चैटिंग करते टाइम शॉर्ट फॉर्म का यूज़ करते हो और लंबे सेंटेंसेस लिखने में आपको आलस आता है ना तो आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में ही पर्सनल डिक्शनरी के फीचर को यूज़ कर पाओगे। यस इस फीचर को यूज़ करने के लिए आपको करना यह है कि अपने फ़ोन की सेटिंग में लैंग्वेज एंड इनपुट का ऑप्शन सर्च करना होगा। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको मिलेगा पर्सनल डिक्शनरी का फीचर, जिसमें आप किसी भी लंबे सेंटेंस को लिखकर उसका अपना खुद का शॉर्टकट क्रिएट कर सकते हो। कैसे? चलो बताता हूँ कैसे। अगर सपोज़ करो मुझे टाइप करना है कि I call you later, तो मैं पूरा सेंटेंस यहाँ लिख देता हूँ, ओके? और इसके नीचे मैं इसके लिए शॉर्टकट बना देता हूँ, कॉल यू, है ना? और फिर जब आप किसी से चैटिंग कर रहे हो या कुछ टाइप कर रहे हो तो आपको सिर्फ़ वो शॉर्टकट टाइप करना है, सिंपल, और आपका पूरा सेंटेंस सजेस्ट होने लगेगा और सजेशन पे क्लिक करके वो सेंटेंस सेंड करो, सिंपल, है ना? तो आपको बहुत सारा टाइप नहीं करना पड़ेगा, जो कि आपका टाइम बचाएगा और आपसे बात करने वाले लोग भी सोचेंगे, वाह यार इतना तेज कैसे टाइप कर रहा है यार, यहाँ तो हम सोचते हैं क्या लिखना और ये लिख के भेज भी देता है, गजब हो यार। Trick number two, Yandex keyboard. अपने मोबाइल के कीबोर्ड में कुछ कस्टमाइजेशन करने के लिए हम ट्राई करने वाले हैं यांडेक्स कीबोर्ड। सबसे पहले तो आपको इस ऐप में कुछ परमिशंस देने होंगे, जिसके बाद आप अपने कीबोर्ड का थीम एंड अपीयरेंस चेंज कर सकते हो। लैंग्वेज सेलेक्ट करने का भी ऑप्शन है, लेकिन इसमें मुझे ना ये इंग्लिश का ऑप्शन नहीं मिला। सो टेक्स्ट इनपुट में कई सारे ट्वीक्स हैं जिनको आप ऑन या ऑफ़ करके अलग अलग चीजें कर सकते हैं। थीम्स में ज्यादातर इन कीबोर्ड्स के डिफरेंट कलर्स आपको देखने को मिल जाएँगे। अपीयरेंस में आप कीबोर्ड की हाइट या फिर उसकी मार्जिन अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। इस कीबोर्ड को यूज करने का फायदा यह है कि इसमें कीज भी काफी बड़े दिखते हैं और साथ ही साथ आप अपने फेवरेट कलर का कीबोर्ड डाल पाएँगे। Trick number three, Firefox screenshot go. अगर आपने भी मेरी तरह अपने फोन में बहुत सारे स्क्रीनशॉट्स लिए हुए हैं और जब भी आप इन्हें ओपन करके कोई पुराना स्क्रीनशॉट ढूंढते हो तो कंफ्यूजन होता ही है, है ना? इसको सॉल्व करने के लिए हम एक सिंपल ट्रिक बताने वाले हैं, बहुत आसान है और आपको इस ट्रिक के लिए एक super cool app screenshot go download करना होगा। इस ऐप में आप सर्च पर क्लिक करके जो टेक्स्ट स्क्रीनशॉट में लिखा हुआ है उस टेक्स्ट को या उससे रिलेटेड टेक्स्ट आप एंटर करो और फिर देखो कमाल, ये ऐप ना उस टेक्स्ट को आपके स्क्रीनशॉट में सर्च करके वो वाला स्क्रीनशॉट आपके सामने ला देगा। वैसे ये ऐप्स ना स्टूडेंट्स के लिए काफी फायदेमंद होगा, जो तरह-तरह के स्क्रीनशॉट लेते रहते हैं और फिर बाद में बैठ के ढूंढते हैं। बहुत ईजी हो जाएगा, है ना? साथ ही साथ आप अपने अलग अलग टाइप के स्क्रीनशॉट्स के लिए कलेक्शन भी क्रिएट कर सकते हो। जैसे चैट्स के स्क्रीनशॉट्स के लिए अलग कलेक्शन, वेबसाइट या पढ़ाई से रिलेटेड स्क्रीनशॉट्स के लिए अलग कलेक्शन, एटसेट्रा एटसेट्रा, जैसी आपकी मर्जी। वैसे मुझे ना ये ऐप ओवरऑल बहुत पसंद आया एंड मैं इसे नाइन आउट ऑफ टेन पॉइंट्स दूंगा। इस ऐप के साथ आपको एक ओवरले आइकन भी मिलता है जिसको आप फोन में कहीं पर भी क्लिक करेंगे ना तो उस पेज का स्क्रीनशॉट आ जाएगा एंड ये आपको सजेस्ट करेगा कि आपको ये स्क्रीनशॉट कौन से कलेक्शन में डालना है या फिर इसको आप अनसॉर्टेड भी रख सकते हैं। Trick number four, calculator vault. दोस्तों, अगर आपके कुछ सीक्रेट फोटोज या वीडियोस हैं या फिर डॉक्यूमेंट्स हैं जिन्हें आप हाइड करके रखना चाहते हो, नहीं चाहते हो कि किसी को मालूम चले यार, है ना, नहीं तो बहुत सारे राज खुल जाएंगे और बवाल हो जाएगा। तो अगर आप बवाल से बचना चाहते हो और चाहते हो कि किसी को मालूम ना पड़े और आप इन्हें छुपा के रखना चाहते हो, इस काम में आपकी हेल्प करेगा कैलकुलेटर ऐप। यस, आप कहोगे यार ये दिखने में तो कैलकुलेटर जैसा है यार, चलता भी वैसे ही है, ये कैसे फाइल्स को हाइड करेगा। लेकिन अगर आप एक स्पेशल पासवर्ड डाल के और इक्वल्स के साइन पर क्लिक करेंगे तो देखो क्या होता है, खुल जा सिम सिम। यस, आपका प्राइवेट सेफ ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप मल्टीपल फाइल्स, फोटोज, वीडियोस सब कुछ डाल सकते हो। यहाँ मैं अपने secret photos, files, videos store करके रखता हूँ और, और, और साथ ही यहाँ पर कैमरे का ऑप्शन भी है जिससे मैं इस ऐप के अंदर ही photos click and videos record कर पाऊंगा। इस ऐप में शेयर फाइल्स का भी ऑप्शन है जिसका यूज करके आप अपने किसी दूसरे डिवाइस के साथ फाइल्स शेयर एंड रिसीव कर सकते हैं। सिर्फ यही नहीं, इस ऐप में इनका खुद का नोट ऐप है और एक ब्राउजर भी है जहां पर आप प्राइवेट ब्राउजिंग कर पाओगे जिसकी सर्च हिस्ट्री आपके फोन में स्टोर नहीं होती है। मतलब यार ओवरऑल एक सेकंड स्पेस है या फिर प्राइवेट स्पेस का भी काम करता है, लेकिन है बड़ा मजेदार, है ना। Trick number five, create QR code. Guys, मुझे लगता है कि आप सभी लोगों को क्यूआर कोड के बारे में तो पता होगा ही होगा, लेकिन आप खुद का क्यूआर कोड कैसे बनाते हैं उसकी एक बहुत ही सिंपल ट्रिक है गूगल क्रोम पर। अगर आप किसी भी वेबसाइट पर जाएंगे या फिर किसी भी लिंक पर या एंड इवन किसी भी टेक्स्ट को सेलेक्ट करें और शेयर करोगे तो शेयर करने पर आपको नीचे एक क्यूआर कोड का ऑप्शन मिल जाएगा एंड उसे क्लिक करने से आपके सामने स्क्रीन पर क्यूआर कोड डिस्प्ले होगा जिसको आप किसी और फोन से स्कैन भी कर सकते हैं या फिर उसको डाउनलोड करके किसी को भेज सकते हैं, जिससे सामने वाला पर्सन जब वो क्यूआर कोड स्कैन करेगा तो उसके सामने आपकी शेयर की गई वो चीज शो हो जाएगी। Simple. Trick number six, walkie talkie. क्या आप घर बैठे बैठे बोर हो चुके हो और मस्ती करना चाहते हो, कुछ अनजान लोगों के साथ दोस्ती करना चाहते हो, तो दोस्तों ये है वॉकी टॉकी ऐप और इसका यूआई कुछ रेडियो के जैसा दिखता है जहां आप अलग-अलग चैनल नंबर्स पर स्विच कर सकते हैं। एंड अगर आप पावर बटन पर होल्ड करके रखोगे तो आप एक रैंडम चैनल से कनेक्ट कर पाओगे जहां आप दुनिया भर के अलग-अलग लोगों से उस सिम नंबर की फ्रीक्वेंसी पर बात कर सकते हो। ये ऐप मैंने ट्राई किया है यार, सच बताऊं, पर मुझे ज्यादातर अंग्रेज ही मिले हैं।
Yeah.
How generic.
Didn't work.
Did you find it?
No.
Okay.
Like.
पर आप यहाँ पर अपना एक प्राइवेट चैनल भी बनाकर बात कर सकते हो और यहाँ पर आवाज जो है ना वो मुझे काफी क्रिस्प एंड क्लियर लगी। एक चीज मुझे जो इस ऐप में पसंद नहीं आई वो ये है कि जब आप किसी भी चैनल पर ना ज्यादा देर बात कर लेते हैं तो इसके फ्री वर्जन में आप अपने आप ही थोड़ी देर बाद डिस्कनेक्ट हो जाएंगे। वैसे इस ऐप में आप प्राइवेट चैनल बनाकर और ऑनलाइन एग्जाम्स में फ्रेंड्स से आंसर्स भी पूछ सकते हो, है ना इंटरेस्टिंग। सो गाइज, आपको कौन सी ट्रिक इनमें से सबसे ज्यादा पसंद आई हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और तब तक के लिए subscribe to Tech FC and we will back soon. Bye bye.